हेलो फ्रेंच मैं हूँ विज्ञा और हाँ तेख रे हो विज्ञास creative garden फ्रेंच अपने पोटुलाका को दुबारा से जल्दी से flowering के लिए ready करने के लिए हमें कुछ काम तुरंती करने होंगे क्या-क्या काम करने होंगे आपके संग share करेंगे फ्रेंट्स दो महीने डॉर्मेंसी में रहने के बाद हमारे पोटुलाका की हालत कुछ इस तरीके से हो गई है हो सकता है इससे भी बुरी हो गई हो तो अगर इससे भी बुरी हो गई हो तब भी आप ये काम सभी कर सकते हैं अपने पोर्टूलाका या फिर पोर्चूलाका के प्लान के साथ तो friends अगर आप चाहो तो अपने पोर्चुलाका को गंबला भी चेंज कर सकते हो उसको कटिंग से भी लगा सकते हो और उसका नया स्वाइल मिक्स भी बना सकते है पोर्चुलाका में जो है काफी समय से लगे-लगे हो सकता है कई दूसरे प्लांटस भी जर्मिनेट हो गए हो तो हमें इनको निकाल देना जैदा बेटर होगा क्योंकि हम जो भी ट्रीटमेंट करेंगे हम चाहेंगे कि हमारे केवल पोर्टुलाका के प्लांट में ही लगे नहीं तो फ्रेंट्स एनर्जी जो है मिट्टी के एनर्जी डिवाइड हो जाएगी और हमारे पोर्टुलाका देर से फ्लावरिंग करेंगे तो हम जो है कुछ ट्रीटमेंट ऐसा भी करते हैं जिससे की मेरे प्लांट में जल्दी फूल भी आना शुरू हो जाते हैं सबसे पहले जो है दूसरी वीड वेगारा हटा ली देखी जो इस तरीके की सूखी सूखी सी टेहनिया हैं उनको भी हटा दीजे सूखी सी पिछकी सी दोस्तों ये जो मोटी मोटी आपको इस स्टेंप दिख रही है ऐसी मत हटाना क्योंकि ये स्टेंप अभी दुबारा से ग्रो होगी इसमें दोस्तों अगर आपके में दुबार पत्तियां वेगारा अभी तक नहीं आई हैं तो परिशान मत होना अब फिर निकल आएंगी तो बस आप बेकुछ सूखी सी पिछकी वाली ही हटाना और लगी रहने देना तो पहला काम तो आपको ये करना है कि सूखी टेहनिया हटानी है दूसरा दोस्तों आप गंबला भी चेंज कर सकते हो ये वाली जो क्लिपिंग दिखा रहे हैं ये दो साल पहले हमारे प्लांट की थी मुझे मिल गई तो मैंने इसमें डाल दिया अब जो है मैं गंबला भी चेंज करने जा रही हूँ तो पोटूलाका को आप जो है तीन चार इंच से लेकर के कितने भी बड़े गंबले में लगा लो सब में ग्रो हो जाता है बस दोस्तों गंबले का ड्रेनेज अच्छा रखना यहाँ पर जो हमने स्वाइल मिक्स लिया है अच्छी तरीके से तो इसको मिट्टी को अच्छी तरीके से मिक्स कर ले रहे हैं और इसके बाद इस गंबले में भर ले रहे हैं अच्छा मेरे जो पोटूलाका में जल्दी से फ्लावरिंग शुरू हो जाती है वो क्यों हो जाती है यह भी हम आपको दिखाते हैं तो फाल दी और इस नई मिट्टी में इसको लगा दिया थोड़ा सा और उपर भर दिया है हमने इसको और इसको जब लगाएंगे ना थोड़ा सा अच्छी तरीके से प्रेस करेंगे ताकि जो जो पॉचुलाका की थोड़ी बहुत जड़े हैं वह नई वाली मिट्टी से अच उसमें सूखे पत्ते मिला लेना दोस्तों बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा तो तो तीक रहता है वेल डॉइन मिट्टी होना बहुत ज़रूरी है तो यहां पर मैंने पूरे देखिए इसकी जो काफी सारी मिट्टी हटा दे रहे हैं इसी में थोड़ी सी रूट प्रून यहां जो रूट्स ड्रेक्ट में लगा दी है वो जल्दी से फ्लावरिंग शुरू कर देंगे तो इस तरीके से ज़्यादा जल्दी फ्लावरिंग शुरू हो जाती है हुमारे जो पुराने पूटू लाका लगे थे तो फूल जो थे न तो उसकी सूख गयते तो इसे जहां आप देखिए कोई भी डाली या स्टेम्ट काईए दो इंच की होती है या एक इंच की होती इसको तुरंट पिंच कर दीजे अभी हमारे पास 40 से 50 डेज है प्लांट को ग्रो करने का खुब अच्छे से ग्रो करिए जितना अच्छा ग्रो होगा उतनी अच्छी फ्लाव अब यह और ग्रो करेगा फिर बाद में इसकी कटिंग निकाल करके सब जगे लगा दूंगी इसके बाद दोस्तों इसको जो है आई सारा काम आप जो है अभी अभी से लेकर के मतलब फरवरी से लेकर के पूरा अगस्त तक खुबराम से कर सकते हो अगस्त के बाद इसलिए कहेंगे दोस्तों क्योंकि उसके बाद जो है इसका सीजन ओफ होने लगता है अब इसमें दोस्तों हम जो है टेन डेज के बाद इसमें जो है लिक्विट फटलाइजर डालेंगे केवल गोबर की खात का और वो लिक्विट फटलाइजर हर टेन डेज में यूज करेंगे या इस वीडियो की समरी बोलें दोस्तो तो इसकी लाइट रूट प्रूनिंग करना है और इसकी रिपोर्टिंग भी आप कर सकते हो और फड़ा-फट कटिंग से भी ग्रो कर सकते हैं जब इसमें कलियां बनती हुई दिखाई देने लग जाएं तब आप सरसो की खली का लिक्विड फटलाइजर भी डाल सकते हो आगे जो है आपको इसका अपडेट देंगे वीडियो पसंद आया हो तो लाइक पर हिट करके जाना मेरे चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब भी कर सकते हो फिर मिलते हैं तब तक के लिए गुड़ बाए